वो शुरू हो गया है दस तारीक को वोट पढ़ने है और यहाँ पर सियासी कर्मी पढ़ रही है आप देखी कि कैसे अखलेश यादाव अपने समर्थकों के साथ लगातार जो उनके फैन फॉलोइंग है वो इतनी बड़ी है और यह शामली की साड़कों पर हम इस वक्त कर्मी बहुत बढ़ गई है कि क्या गन्ना किसानों की खीमत समय पर मिलेगी और जो बकाया है वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा जो वादा किया था भादेंदा पार्टी ने कि आए दोगनी होगी किसानों की और जिस तरीके से कमाई लगाता नीची जा रही है और महगाई जारी है तो किसान परिवार के घर में खुशाली नहीं है तो जब सवालों का जवाब नहीं आएगा खिसी के पार सवाब एक है उत्ता प्रदेश को डवल इंजिन की सरकार ने बरबाद कर दिया सिच्छा का छित बरबाद है रोजगार है नहीं तो गर्मी तो सवाब एक आ बाद नहीं है सवाल ये किया हुआ कि घिश्सान घुशाल होगा के नहीं होगा और ये चुनाव भार्तिय जंता पार्टी बसिपना भाई चारा है लेकिन जिस तरीके से मुख्यमंत्री की भाशा है उस पर भी आपने सवाल खड़ा किया क्या लगता है कि इस समय जब चुनाओ चल रहा है तो ऐसी भाशा इस तरीके की बाते करना किसका अधिकार छेता आता है कैसे ये सारी चीज़ों मुझे उम्मीद है कि इलेशन कमीशन इन चीज़ों को नोटिस करेगा और सबाब एक है इलेशन कमीशन देख रहा है आचायर संक्ता का उलंगन होगा भाशा के रूप में या नियमों की रूप में वो जरूर इस बात पर देखेगा कि आखिरकार एक भाटियंता पार्टी हा सारी तकलीफें हैं किसानों के पाँ उनके लिए आपके पास क्या रोड मैं समाजवादी पार्टी ने तै किया हो गडवंदन ने कि आने वाले समय में किसानों को अपने गन्ना भुकतान के लिए धर्णा नहीं देना पड़ेगा और जब भी जब भी उन्हें जरूरत पड अच्छा एक बात हो रही है बढ़ा धुरूविकरन की चर्चा है खास तोर पे जब हम पश्चिमी उतर प्रदेश में आते हैं तो धुरूविकरन की चर्चा और तेज हो जाती है और बहुत सारी बातें उससी से निकल करके आते हैं आपको लग रहा है क्या कि इस पार जो पिछले तीन इलेक्शन में वाता 14, 17 और 19 में उस तरीके का धुरूविकरन फिर से हो सकता है ये चुनाव किसानों ने अपने मान सम्मान से जोड़ा है किसानों ने जो तकलीफ और परेशानी का सामना किया है 700 किसान शहीद हुए हैं नजाने कितने किसानों पर मुकद्वे तरजें टेक्टर नहीं चला सकते थे डीजल नहीं बहुए सकते थे टेक्टर में जब आंधोलन और अपने हक के लिए गए तो किलें लगाएं गए गई बोल्डर लगाए गए और नजाने कितने मुकद्वे लगाए लीकिन किसान जुका नहीं 700 किसान शहीदियों इसके ब पार अठक बेटवग भी करेगा तो किसान उन्हें माफ करने वाकरने वाले नहीं है अभी इस वक्त कैइराना क वाली इलाके में शाम outta अंतिम सवाल का है आख्री मावकिन नहीं सवाल कि क्या का खैराना का मसला जिस स़ारीके से अमी शाय भी कहे योगी for अमिश्या जी को थोड़ा और आगे चला जाना चाहिए था उत्तराखंड में जहां पर एक हजार से ज़्यादा गाउं खाली है और वकायदा भारती जनता पार्टी ने पलाइन की रिपोर्ट बनाई थी आखितकर वहां क्या है भारती जनता पार्टी का उत्तर प्रदेश से इस बार रादने ते एक पलाइन होने जा रहा है इसलिए निरास है